दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप अपना C S C V L I D card download कर सकते हैं फ़ोटो के साथ में। दोस्तों, मेरा नाम अनुपम, आप देख रहे हैं YouTube channel Extra Tech World. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया, उस पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप, आपको अपना CSC ID डाल देना और जो कैप्चा यहाँ पे लिखा हुआ है वो आपको डाल देना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डिटेल भर के यहाँ पे नीचे सबमिट पे क्लिक कर देते हैं तो ये केवाईसी करने के लिए प्लीज़ वेट यहाँ पे आपको बोलता है। अब आप अपना fingerprint यहाँ पे कनेक्ट रखिए। अब यहाँ पे आपको ऊपर आई हेयर बाई पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपका डिवाइस जो है वो रिकॉग्नाइज करेगा। Then आप जो है यहाँ पे अपना fingerprint लगाकर स्कैन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको स्कैन स्टार्ट कैप्चर पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका जो डिवाइस है वो जलेगा। अब उसके बाद में आपको क्या करना है, ऑथेंटिकेट करना है। ऑथेंटिकेट करने के बाद में ये आपकी जो डिटेल्स है वो आपके सामने ला के दे देगा। तो यहाँ पे मेरा fingerprint लग चुका है। Then ये डिटेल्स आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आ जाएंगी। अब यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें दिख जाती हैं, प्रोफाइल और साथ में लास्ट में आप देखेंगे तो आईडी कार्ड, सर्टिफिकेट, ये सब कुछ मिल जाता है। Then यहाँ पे अगर आप डायरेक्ट आईडी कार्ड प्रिंट करेंगे तो फ़ोटो नहीं आएगा। फ़ोटो के लिए आपको ऊपर केवाईसी अपडेट और प्रोफाइल दो तीन चीज़ें मिल जाती हैं, जिस पे आपको केवाईसी अपडेट पे जो है वो क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं कई सारे ऑप्शंस हैं, तो इसमें हम चलते हैं केवाईसी अपडेट पे। Then मैं आगे आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको अपना जो फ़ोटो है वो अपडेट करना है। तो यहाँ पे प्रोफाइल और प्रोफाइल के पास में केवाईसी अपडेट, इस पर हमने क्लिक किया। क्लिक करते ही इस तरीके से आपकी डिटेल आ जाएंगी और नीचे देख सकते हैं यहाँ पे केवाईसी डॉक्यूमेंट, केवाईसी डॉक्यूमेंट्स पे ही आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है क्योंकि आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना पड़ेगा। अब यहाँ पे लास्ट में आप इमेज में जाइए, अब यहाँ पे अपलोड इमेज कीजिए। तो जो भी आपका पासपोर्ट साइज फ़ोटो हो वो यहाँ पे आपको अपलोड कर देना होगा स्कैन करके और यहाँ पे अपलोड जो है वो कर देना है। जैसे आप यहाँ पे डिटेल्स अपडेट कर देते हैं, then यहाँ पे आप आईडी कार्ड पे क्लिक कीजिएगा तो वही फ़ोटो आपके आईडी कार्ड पे आ जाएगा। कई सारे लोगों का आईडी कार्ड पे फ़ोटो नहीं आ रहा था, वो इसी वजह से नहीं आ रहा था। तो अभी आपको इस तरीके से जो है वो प्रिंट कर लेना है, जिस भी पेज पे आप चाहते हैं प्रिंट कर लीजिए और, और इस तरीके से आपका आईडी कार्ड निकल जाएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे कि न्यू वीडियोस नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। अगर कोई सवाल सुझाव है तो कमेंट जरूर करें।